दोस्तो DSSB की तरफ से नई ग्रूप सी पोस्ट की रिकूट्मेंट का नोटिफिकेशन जारी किया गया है ओनलाइन आविदन की प्रक्रिया भी इनकी शुरूख हो चुकी है अलग-अलग वेकेंसिया हैं, अलग-अलग क्वालिफिकेशन के अकोल्डिंग और All Over India लेवल से कैंडिडेट इस रिकूट्मेंट के लिए ओनलाइन आविदन कर सकते हैं इस रिकूट्मेंट से जुड़ी हुई सारी जयनकारी बिलकुल विस्तार से इनके ओफिशल डिटेल्ड नोटिफिकेशन के माध्यम से आपके साथ इस वीडियो में शेर की जाएगी आप वीडियो को शुरू से लेके आखिल तक जरूर से जरूर देखें और आल ओवर इंडिया लेवल से गवर्मेंट रिकूट्मेंट से जुड़ी लेटस टप्टेट पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरू से जरू सब्सक्राइब कर ले तो ठीक है दोस्तों अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो और देख लेते हैं डिटेल नोटिफिकेशन ये है एटवर्मेंट नंबर साथ बटे दो हजार चोबिस अब बदो का भी फिर्म देख लेते हैं इसके बाद अगली वेकेंशी डाटा एंट्री ओपरेटर ग्रेड ए की डिपार्टमेंट है डिस्टिक एंट सेशन कोर्ट दो वेकेंशिया हैं इसके बाद अगली वेकेंशी स्वीपर सफाई करमचारी की ये भी डिस्टिक एंट सेशन कोर्ट के लिए हैं कुल बारा पद हैं टेंथ पास आपने कर रखी हो पेस के लहें 2700-79100 लेवल 3 ग्रूप सी की पोस्ट है एस लिमिट 18-27 साल इसके बाद वेकेंशिया हैं चोकिदार की डिस्टिक एंट सेशन कोर्ट में तेरा वेकेंशिया हैं टेंथ पास आपने कर रखी हो पेस के लहें 2700-79100 लेवल 3 ग्रूप सी एस लिमिट 18-27 साल इसके बाद ड्राइवर स्टाफ काल ड्राइवर ग्रेड टू की वेकेंशिया डिस्टिक एंट सेशन कोर्ट के लिए 12 पोस्ट है 10 पास आपने कर रखी हो और उसी की इसार साथ with a valid driving license of LMV and 2-year unblemished experience in the line पेस केल 25500-18100 लेवल 4 ग्रूप सी की पोस्ट है एस लिमिट 18-27 साल इनके लिए निर्धार की गई है टैंथ आपने कर रखी हो और LMV का valid driving license आपके पास होना चाहिए और जहां तक fees की बात सोरप application fees निर्धारित की गई है women candidates के लिए schedule cast, schedule tribe, pw, bd और ex-service man के लिए कोई भी application fees नहीं लगेगी बाकी के लिए सोरप application fees यहां निर्धारित की गई है और जहां तक IUCMA में छूट की बात है वो कुछ इस प्रकार से है SCST को appropriate 5 साल की, OBC को 3 साल की, pw, bd unreserved और EWS category से है तो 10 साल की pw, bd अगर SCST से है तो 15 साल की, pw, bd अगर OBC category से है तो 13 साल की अपरेजनिमिट में चूट दी जा रही है government employees को भी as per government rules orders के according अपरेजनिमिट में चूट दी जा रही है और ex-servicemen को group b और c की post on period of military service plus 3 year की अपरेजनिमिट में चूट दी जा रही है maximum age 55 साल से ज़्यादा आपकी नहीं होनी चाहिए online आविदन की प्रक्रिया इनकी चल रही है 20 March 2014 से online आविदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है आविदन करने की अंतिव्दिती 18 अपरेल 2024 है dssvonline.nic ये official website है इस official website पे जाके आप इन पदों के लिए online आविदन कर सकते हैं तो ठीक है दोस्तों यही चैनकारी आप तो पहुंचाने थी वीडियो के माधिम से वीडियो से लगात लाइक और शेयर करें आज अभी के लिए तना ही फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ पत्तक के लिए नमश्का